Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to my YouTube channel Study with Mitali. Study with Mitali में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं डिस्कस करूंगी daily current affairs के कुछ क्वेश्चन को, जो कि हर आने वाले एग्जाम में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ पर मैं 17 एंड 18 सितंबर के क्वेश्चन को डिस्कस करूंगी। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। इससे पहले अगर मेरी क्लास की पीडीएफ चाहिए आप सभी को तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के ले सकते हैं। मेरा टेलीग्राम चैनल है Study With Mitali के नेम से, और मेरे कुछ सोशल मीडिया हैंडल्स भी हैं। ट्विटर है मिताली 6482, इसे भी आप फॉलो कर सकते हैं, और इंस्टाग्राम है Study With Mitali, इसे भी फॉलो करके आप कोई भी क्वेरीज हो पूछ सकते हैं। और मेरी वीडियो को पूरा देखिए फ्रेंड्स, बीच में स्किप मत कीजिए, इससे आपको कुछ क्वेश्चन चाहे एक्सप्लेनेशन समझ में नहीं आ सकते हैं, तो इसलिए पूरा देखिए। चलिए हम लोग आज की सीरीज की तरफ बढ़ते हैं। यह कल का प्रश्न फ्रेंड्स, इसका आंसर आप सभी को कमेंट्स बॉक्स में बताना था। इसका आंसर होगा बी छत्तीसगढ़। हाल ही में किस राज्य सरकार ने बाजरा मिशन शुरू किया था? तो छत्तीसगढ़ ने शुरू किया था। इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने बाजरा मिशन शुरू करने की घोषणा की है, जिसका उद्देश्य किसानों को छोटी अनाज फसलों के लिए उचित मूल्य दर प्रदान करना है। यह पहले राज्य को भारत का बाजरे का हब बनाने के मुख्यमंत्री के विजन की दिशा में भी एक कदम है। मिशन को लागू करने के लिए राज्य सरकार ने भारतीय बाजरा अनुसंधान संस्थान हैदराबाद और राज्य के 14 जिलों के कलेक्टरों के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। ये है आज की सीरीज फ्रेंड्स। आज का फर्स्ट क्वेश्चन, विश्व ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन ए है 16 सितंबर, ऑप्शन बी है 12 सितंबर, ऑप्शन सी है 10 सितंबर, ऑप्शन डी है 7 सितंबर। इसका राइट आंसर होगा ए 16 सितंबर। इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं। ओजोन परत के संरक्षण के लिए हर साल 16 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस 2021 का विषय मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हमें हमारे भोजन और टीकों को ठंडा रखना रखा गया है। कौन सा रखा गया है? हमें हमारे भोजन और टीकों को ठंडा रखना रखा गया है। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। ये है world ozone day. Next question है क्वेश्चन नंबर 2, सितंबर 2021 में किस अभिनेता को दुबई का गोल्डन वीजा दिया गया है? ऑप्शन ए है बोनी कपूर, ऑप्शन बी है मनोज बाजपेयी, ऑप्शन सी है शाहरुख खान, ऑप्शन डी है महेश भट्ट। इसका राइट आंसर होगा ए बोनी कपूर। इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं।
फिल्म प्रोड्यूसर बोनी कपूर को सितंबर 2021 में दुबई का गोल्डन वीजा प्रदान किया गया। बोनी कपूर और उनके परिवारों को अगले 10 सालों के लिए दुबई का प्रतिष्ठित गोल्डन वीजा मिला है। यूएई सरकार ने वर्ष 2019 में गोल्डन वीजा की स्थापना की थी। कब? 2019 में यूएई सरकार ने। नेक्स्ट देखते हैं, ये है बोनी कपूर जिन्हें गोल्डन वीजा मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, पेप्सिको ने किस राज्य में 814 करोड़ रुपए का फूड प्लांट स्थापित किया है? Option A Odisha, option B Rajasthan, option C Gujarat, option D Uttar Pradesh. इसका राइट आंसर होगा डी उत्तर प्रदेश। इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं। खाद्य एवं पेय पदार्थ निर्माता कंपनी पेप्सिको ने उत्तर प्रदेश राज्य में 814 करोड़ रुपए में फूड प्लांट स्थापित करने की घोषणा की। पेप्सिको ने उत्तर प्रदेश के मथुरा में 814 करोड़ रुपए की लागत से कोशिकला खाद्य संयंत्र का संचालन शुरू किया है, जो कि देश में विनिर्माण को लेकर सबसे बड़ा ग्रीन फील्ड निवेश है। पेप्सिको का मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क। पेप्सिको के वर्तमान सीईओ कौन है? इंदिरा नूयी। पेप्सिको की स्थापना कब की गई थी? वर्ष 1999 में। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। ये है पेप्सिको उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, Coca Cola India के वाइस प्रेसिडेंट कौन बनी? Option A Sonali Khanna, option B है रवीना मेनन, ऑप्शन सी है सुरभि सिन्हा, ऑप्शन डी है भानुमति घिवला। इसका राइट आंसर होगा ए सोनाली खन्ना। इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं। कोको कोला ने सोनाली खन्ना को कोको कोला इंडिया और साउथ वेस्ट एशिया के लिए वाइस प्रेसिडेंट और जनरल काउंसिल के रूप में नियुक्त करने की घोषणा की। सोनाली ने सोनाली के पास प्रसिद्ध एफएमसीजी और सैटेलाइट कम्युनिकेशन एंड टेक्नोलॉजी कंपनियों जैसे Hindustan Coca Cola Beverages, GSK Consumer और ह्यूजेस नेटवर्क सिस्टम्स के साथ विविध क्षेत्रों को कवर करने वाली विभिन्न भूमिकाओं में 24 वर्षों से अधिक का कार्य अनुभव है। ये है सोनाली खन्ना जो कोका कोला इंडिया की वाइस प्रेसिडेंट बनी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, पश्चिम बंगाल राज्य का महाधिवक्ता किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शन ए है सौरभ जैन, ऑप्शन बी है विकास सुंदरराजन, ऑप्शन सी है गोपाल बनर्जी, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा सी गोपाल बनर्जी। इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं।
पश्चिम बंगाल राज्य के महाधिवक्ता के रूप में गोपाल बनर्जी को नियुक्त किया गया। गोपाल बनर्जी पश्चिम बंगाल के पूर्व महाधिवक्ता किशोर दत्त की जगह लेंगे। किसकी जगह लेंगे? किशोर दत्त की, जिन्होंने निजी वजहों को हवाला देते हुए अपने पद से हाल ही में पश्चिम बंगाल राज्य के राज्यपाल जगदीप धनखड़ को अपना इस्तीफा सौंपा है। किसे? राज्यपाल जगदीप धनखड़ को। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। ये है गोपाल बनर्जी जो नेक्स्ट बनेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, मालदीव में भारत के नए उच्चायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शन ए है प्रफुल्ल शुक्ला, ऑप्शन बी है मुनु महावर, ऑप्शन सी है विकास द्विवेदी, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है बी मुनु महावर। इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं। वरिष्ठ राजनयिक मुनु महावर को मालदीव में भारत के नए उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया। मोनू महावर वर्ष उन्नीस सौ छियानवे बैच के भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी हैं, जो कि इस समय ओमान में भारतीय राजदूत के रूप में कार्यरत हैं। मालदीव की राजधानी क्या है? माले। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। यह है मुनु महावर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, दुनिया का सबसे बड़ा मालवाहक जहाज एवर एस किस देश की यात्रा पर गया? ऑप्शन ए है नीदरलैंड से रॉटरडैम, बी चीन और ब्राजील, सी जापान और भारत, डी इंग्लैंड और रूस। इसका राइट आंसर है ए नीदरलैंड से रॉटरडैम। इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा मालवाहक जहाज एवर एस नीदरलैंड से रॉटरडैम देश की यात्रा पर गया। एवर एस मालवाहक जहाज की कुल लंबाई 400 मीटर है और चौड़ाई 61.5 मीटर है, जो कि 24,000 कंटेनरों को ले जाने की क्षमता रखता है, जो कि वर्तमान में ब्रिटेन के सफोक काउंटी में है। ओके, अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। ये है मालवाहक जहाज एवर एस। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, किस हवाई अड्डे को सीबीआईसी ने सीमा शुल्क अधिसूचित हवाई अड्डा घोषित किया? ऑप्शन ए कुशीनगर हवाई अड्डा, ऑप्शन बी है चंडीगढ़ हवाई अड्डा, ऑप्शन सी है इंदिरा गांधी हवाई अड्डा, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है ए कुशीनगर हवाई अड्डा। इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर और सीमा सुरक्षा बोर्ड ने कुशीनगर हवाई अड्डे को सीमा शुल्क अधिसूचित हवाई अड्डा घोषित किया, जिसके तहत बौद्ध तीर्थयात्रियों को सहित अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों की आवाजाही में आसानी होगी। कुशीनगर हवाई अड्डा कुल 600 एकड़ के क्षेत्र में फैला है, जिसे फरवरी में डीजीसीए ने अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें संचालित करने का लाइसेंस दिया था। ओके, अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं।
ये है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, किस कंपनी में digital commerce platform Equinox launch किया है? ऑप्शन ए है विप्रो, ऑप्शन बी है इंफोसिस, ऑप्शन सी है इफ्को, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है बी इंफोसिस। इसके डिफिनेशन को देख लेते हैं। इंफोसिस ने बी टू बी और बी टू सी खरीदारों के लिए हाइपर सेगमेंटेड व्यक्तिगत ओमनी चैनल वाणिज्य अनुभवों को सुरक्षित रूप से वितरित करने में उद्यमों की मदद करने के लिए इंफोसिस इक्विनॉक्स लॉन्च किया। यह प्लेटफॉर्म भविष्य तैयार आर्किटेक्चर उद्यमों के लिए अद्वितीय माइक्रो सर्विसेज और पूर्व निर्मित अनुभवों को चुनने के लिए लचीलापन प्रदान करता है। इंफोसिस कंपनी की स्थापना कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। ये है इंफोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, किसने भारत का पहला सी ओ टू कैप्चर करने वाला संयंत्र चालू किया? Option A Adani group, option B Reliance Industries, option C है टाटा स्टील, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा सी टाटा स्टील। इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं। टाटा स्टील ने जमशेदपुर वर्क्स में भारत का पहला कार्बन कैप्चर प्लांट स्थापित किया, जो कि ब्लास्ट फर्नेस गैस से सीधे सी ओ टू निकालता है। इस सी ओ टू प्लांट का उद्घाटन टाटा स्टील के सी ई ओ टी बी नरेंद्रन ने किया। यह संयंत्र प्रतिदिन पाँच टन सी ओ टू ग्रहण करने की क्षमता रखता है। टाटा स्टील की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ साठ में। इसके संस्थापक है जमशेदजी टाटा और मुख्यालय है मुंबई में। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। ये है C O two capture. Next question है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, विश्व रोगी सुरक्षा दिवस मनाया जाता है कब? ऑप्शन ए सत्रह सितंबर, ऑप्शन बी सोलह सितंबर, ऑप्शन सी पंद्रह सितंबर, ऑप्शन डी चौदह सितंबर। इसका राइट आंसर है ए सत्रह सितंबर। इसके डिफिनेशन को देख लेते हैं। विश्व रोगी सुरक्षा दिवस, जिसे हर साल सत्रह सितंबर को चिन्हित किया जाता है, मई दो हज़ार उन्नीस में बहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा द्वारा रोगी सुरक्षा पर वैश्विक कार्रवाई पर संकल्प डब्ल्यू एच ए बहत्तर पॉइंट सिक्स को अपनाने के बाद स्थापित किया गया था। संकल्प रोगी सुरक्षा को वैश्विक स्वास्थ्य प्राथमिकता के रूप में मान्यता देता है और विश्व रोगी सुरक्षा दिवस के उद्देश्य को बढ़ावा देता है, अर्थात सार्वजनिक जागरूकता और जुड़ाव बढ़ाने, वैश्विक समझ बढ़ाने और वैश्विक एकजुटता और रोगी सुरक्षा को आगे बढ़ाने के लिए कार्रवाई करना है। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं।
ये है वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे 17 सितंबर। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। हाल ही में भारत सरकार ने कब पहली बार वैश्विक बौद्ध सम्मेलन आयोजित करने का निर्णय लिया है? ऑप्शन ए है अक्टूबर 2021, ऑप्शन बी है नवंबर 2021, ऑप्शन सी है दिसंबर 2021, ऑप्शन डी है जनवरी 2021। इसका राइट आंसर है बी नवंबर 2021। अब इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं। भारत 19 और 20 नवंबर 2021 को नालंदा बिहार में नव नालंदा महाविहार परिसर में पहली बार वैश्विक बौद्ध सम्मेलन की मेजबानी करने के लिए तैयार है। भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद द्वारा आयोजित किया जा रहा अकादमिक सम्मेलन एक वार्षिक कार्यक्रम बन जाएगा। भारत में है तेलंगाना, सारनाथ, गंगटोक और धर्मशाला और विदेशों में है जापान, दक्षिण कोरिया, थाईलैंड और कंबोडिया में 4 क्षेत्रीय सम्मेलन आयोजित किए जाएंगे। इन क्षेत्रीय सम्मेलनों की रिपोर्ट उद्घाटन वैश्विक बौद्ध सम्मेलन में प्रस्तुत की जाएगी। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। ये है नरेंद्र मोदी जी जो उद्घाटन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13। टाइम्स की 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में निम्न में से कौन से भारतीय शामिल नहीं हैं? ऑप्शन ए है नरेंद्र मोदी, ऑप्शन बी है Adar Poonawalla, option C Mamata Banerjee, option D Sonu Sood. इसका राइट आंसर है डी सोनू सूद। इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं। टाइम पत्रिका ने 2021 के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की अपनी वार्षिक सूची का अनावरण किया है। टाइम मैगजीन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ अदार पूनावाला को 2021 की दुनिया के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों में शामिल किया है। सूची को 6 श्रेणियों में बांटा गया है: प्रतीक, पायनियर्स, टाइटन्स, कलाकार, नेता और नवप्रवर्तनकर्ता। ओके, हम हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। ये है नरेंद्र मोदी जी, ये ममता बनर्जी और ये अदार पूनावाला, इन्हीं तीनों को मिला है। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 14। किस आईआईटी संस्थान द्वारा प्रोजेक्ट उड़ान शुरू किया गया है? ऑप्शन ए है IIT Delhi, option B IIT Kanpur, option C IIT Bombay, option D IIT Madras. इसका राइट आंसर है सी आईआईटी बॉम्बे। इसके डेफिनेशन को देख लेते हैं। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बॉम्बे ने शिक्षा में भाषा की बाधा को तोड़ने के लिए एक भाषा अनुवादक प्रोजेक्ट उड़ान लॉन्च किया है, जो संदेशों के प्रवाह को बाधित करता है। प्रोजेक्ट उड़ान एक दान आधारित परियोजना, एक एंड टू एंड पारिस्थितिकी तंत्र है जो अंग्रेजी से हिंदी और अन्य सभी भारतीय भाषाओं में वैज्ञानिक और तकनीकी सामग्री का अनुवाद कर सकता है। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं।
ये है India Institute of Technology Bombay. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। नीति आयोग और आरएमआई इंडिया ने हाल ही में शून्य प्रदूषण वाली डिलीवरी वाहनों को बढ़ावा देने के लिए किस पहल की शुरुआत की है? ऑप्शन ए है पॉल्यूशन अभियान, ऑप्शन बी है फ्री सेफ अभियान, ऑप्शन सी गो पोल्यूटेड की अभियान, ऑप्शन डी है शून्य अभियान। इसका राइट आंसर है डी शून्य अभियान। इसके डिफिनेशन को देख लेते हैं। अमेरिका स्थित रॉकी माउंटेन इंस्टीट्यूट और आरएमआई इंडिया के सहयोग से शून्य प्रदूषण वितरण वाहनों को बढ़ावा देने के लिए उपभोक्ताओं और उद्योग के साथ काम करके शून्य नाम का एक अभियान शुरू किया है। अभियान शहरी डिलीवरी सेगमेंट में इलेक्ट्रिक वाहनों ईवी को अपनाने को बढ़ावा देगा और इलेक्ट्रिक वाहनों के स्वास्थ्य, पर्यावरण और आर्थिक लाभों के बारे में उपभोक्ता जागरूकता पैदा करेगा। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। ये है वो इंस्टीट्यूट सॉरी ये है वो इंस्टीट्यूट शून्य अभियान और नीति आयोग। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। पीएम नरेंद्र मोदी ने किस दिन व्हाइट हाउस में पहले व्यक्तिगत रूप से क्वाड समिट में भाग लेंगे? ऑप्शन ए है 20 सितंबर, ऑप्शन बी 24 सितंबर, ऑप्शन सी 14 सितंबर, ऑप्शन डी 16 सितंबर। इसका राइट आंसर है बी 24 सितंबर। इसके डिफिनेशन को देख लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 24 सितंबर 2021 को वाशिंगटन डीसी में व्हाइट हाउस में पहली बार व्यक्तिगत रूप से क्वाड नेताओं के शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए तैयार हैं। क्वाड नेशन में भारत, जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया शामिल है। पीएम मोदी 25 सितंबर 2021 को न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा को भी संबोधित करेंगे। अन्य दो नेता हैं ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन और जापानी प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा भी शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। राष्ट्रपति जो बिडेन के पदभार ग्रहण करने के बाद से पीएम मोदी की संयुक्त राज्य अमेरिका की यह पहली यात्रा होगी और बिडेन के पद संभालने के बाद से दोनों नेताओं के बीच पहली व्यक्तिगत बैठक भी होगी। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। ये है नरेंद्र मोदी जी, ये जो बाइडेन, ये स्कॉट मॉरिसन और ये योशिहिदे सुगा। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। आज की सीरीज यहीं पर समाप्त होती है फ्रेंड्स। आज मैंने 16 क्वेश्चन कराए टोटल। I hope आप सभी को पसंद आए होंगे। ये है आज का प्रश्न, वह कौन है जो गुजरात के अहमदाबाद में पुलिस भवनों का उद्घाटन और सेतु एप्लीकेशन का शुभारंभ किया है? ऑप्शन ए है श्री अमित शाह, ऑप्शन बी है श्री राजनाथ सिंह, ऑप्शन सी है श्री नरेंद्र मोदी जी, ऑप्शन डी है श्री हरदीप सिंह पुरी। इसका राइट आंसर आप सभी को कमेंट्स बॉक्स में बताना है। इसका आंसर मैं कल के क्लास में बताऊंगी।
अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के ले सकते हैं। मेरे सोशल मीडिया हैंडल है टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम है Study With Mitali, इससे जुड़ के आप पीडीएफ ले सकते हैं और कोई भी क्वेरीज हो वो भी पूछ सकते हैं। अगर मेरी क्लास पसंद आई तो please like कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल पर आप नए हैं तो please like कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन दबाने से क्या होगा, मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगी। कोई भी क्लास इससे मिस नहीं होगी आपकी। पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you, thank you for watching.